हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हम लोगों ने एलटी शिक्षण अभिरुचि को लेकर एक विशेष सीरीज चलाई हुई है, जिसके क्रम में हमने पिछली वीडियो में बुद्धि यानी कि इंटेलिजेंस के बारे में पढ़ा था। क्योंकि दोस्तों यह टॉपिक काफ़ी विस्तृत था तो हमने पहले ही बताया था कि इसमें कम से कम दो वीडियो की आवश्यकता पड़ेगी। तो हमने उसमें बुद्धि के अर्थ एवं स्वरूप के बारे में जाना था और इसके अलावा हमने मानसिक आयु और बुद्धि लब्धि क्या होती है इसके बारे में भी डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है बुद्धि की माप। इसके बारे में आज हम शॉर्टली डिस्कस करेंगे और जल्द से जल्द इस टॉपिक को ख़त्म करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है बुद्धि की माप। देखिए, बुद्धि की माप बुद्धि परीक्षण के द्वारा की जाती है, जो कि हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। इंटेलिजेंस टेस्ट, जो सबसे पहला जो बुद्धि परीक्षण था दोस्तों, बिने तथा साइमन ने मिलकर 1905 में बनाया था। और यह बुद्धि परीक्षण आने वाले वर्षों में मनोवैज्ञानिकों के बीच काफ़ी लोकप्रिय हुआ था, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और ये पहला प्रयोग था, तो ये काफ़ी लोकप्रिय हुआ था और काफ़ी चला भी था उस समय पर, ठीक है ना। लेकिन जो इसमें सबसे महत्वपूर्ण संशोधन था वो टर्मन के द्वारा किया गया था, जो कि मैंने लास्ट टाइम डिस्कस भी किया था। टर्मन ने 1916 में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में इसमें महत्वपूर्ण संशोधन किया था। संशोधन में क्या हुआ था कि इससे पहले हम बुद्धि के मापन में मेंटल एज का प्रयोग करते थे, यानी कि मानसिक आयु का प्रयोग किया जाता था। लेकिन बाद में इसको बदल के इसकी जगह पे आईक्यू यानी कि इंटेलिजेंट क्वोशेंट, बुद्धि लब्धि का प्रयोग किए जाना लगा बुद्धि के मापन में। इसको आपने ध्यान में रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, फैक्चुअल क्वेश्चन है ये दोस्तों, बन सकता है, ठीक है ना। तो हम एक एक करके बुद्धि की माप के बारे में डिस्कस करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहला परीक्षण है वो है बिने साइमन परीक्षण। दोस्तों, जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि इस परीक्षण का निर्माण बिने तथा साइमन ने किया था 1905 में। सबसे इंपॉर्टेंट है ये ध्यान में रखिए कि ये फ्रेंच भाषा में इसका निर्माण किया गया था, ठीक है। और ये एक तरीके का व्यक्तिक बुद्धि परीक्षण है, इसको आपने ध्यान में रखना है। दो प्रकार के परीक्षण होते हैं, व्यक्तिक और एक होते हैं सामूहिक। व्यक्तिक बुद्धि परीक्षण में एक व्यक्ति का बुद्धि परीक्षण लिया जाता है और इसके अलावा जो आपके सामूहिक परीक्षण है वहाँ पर क्या होता है, एक से ज़्यादा व्यक्ति का बुद्धि परीक्षण एक साथ लिया जाता है। जैसे कि army alpha army alpha army test और आर्मी बीटा टेस्ट जो होते हैं ना, ये आपके सामूहिक बुद्धि परीक्षण के दोस्तों अंतर्गत आते हैं, ठीक है। इसको आपने ध्यान में रखना है। इसके बाद देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें वेस्लर बुद्धि परीक्षण की, वेस्लर हैं, इन्होंने भी बुद्धि के मापने के लिए दो नियम दिए थे। इन्होंने वयस्क की बुद्धि को मापने के लिए 1939 में एक मापक मापक तैयार किया था, जिसका नाम इन्होंने वेस्लर वेलिब्यू मापनी रखा था। इसको आप ध्यान में रखेंगे, वेस्लर वेलिब्यू।
ठीक है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ये इन्होंने मापनी रखा था, ठीक है ना। इस परीक्षण में एक तरीके से दो फॉर्म मिलते थे, आप इसको ध्यान में रखेंगे, दो फॉर्म मिलते थे जिसमें आपके 10-10 उप परीक्षण होते थे, यानी कि सब टेस्ट होते थे, ठीक है ना। अब 10 में से 5 आपके शाब्दिक मापनी होते थे यानी वर्बल स्केल, और 5 आपके क्रियात्मक मापनी होते थे यानी परफॉर्मेंस स्केल थे, ठीक है ना। बाद में इन्होंने 1955 में इसमें संशोधन किया और इसका नाम इन्होंने रख दिया वेशलर वयस्क बुद्धि मापनी, ठीक है ना, यानी W A I S, Wechsler adult intelligence scale, ये इसका नाम इसमें रख दिया गया, ठीक है ना। तो इसमें ये क्या करते थे, तीन तरीके मापन करते थे, यानी तीन तरह के आईक्यू इन्होंने निकाले। एक होता था शाब्दिक मापनी वाला, ठीक है, बस इतनी चीज़ें ध्यान में रख लो, शाब्दिक मापनी वाला आईक्यू, फिर एक होता था क्रियात्मक, ठीक है, क्रियात्मक वाला, क्रियात्मक मापनी वाला आईक्यू और संपूर्ण मापनी, ठीक है, ये इन्होंने रखे थे, ठीक। तो एक चीज में ध्यान में रखेंगे, वेक्सलर बुद्धि परीक्षण में 16 से लेकर 64 वर्ष के व्यक्तियों का बुद्धि परीक्षण किया जाता था, ठीक है ना। एक तो इन्होंने एडल्ट के लिए निकाला था, ये तो एडल्ट के लिए हो गया, एक निकाला था इन्होंने बच्चों के लिए, ठीक है ना। तो ये तो मैं अभी तक जो हमने डिस्कस किए वो थे आपके सारे के सारे एडल्ट के लिए। इसके अलावा जो इन्होंने दो नियम, जैसे हमने डिस्कस किया ना कि इन्होंने दो नियम दिए, तो एक तो एडल्ट के लिए दिए, एक दूसरा दिया इन्होंने चाइल्ड के लिए। तो चाइल्ड के लिए इन्होंने 1949 में निकाला था, जो एडल्ट के लिए निकाला था इन्होंने 1939 में निकाला था बुद्धि मापने के लिए। तो जो बच्चों के लिए निकाला था इन्होंने 1949 में, इसको इन्होंने वेक्सलर बुद्धि मापनी बच्चों के लिए रखा था, तो डब्ल्यू आई सी एस बोला जाता है उसको, ठीक है ना। ये आप इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो, अ, वेक्सलर इंटेलिजेंस चाइल्ड स्केल ये बोला जाता था, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि 6 से 16 वर्ष तक के बच्चों के लिए बच्चों के बुद्धि की माप की जाती है, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इन्होंने दो नियम निकाले, आपको ध्यान में रखना है। क्या क्या आपको ध्यान में रखेंगे, देखिए जो वेक्सलर बुद्धि परीक्षण है फिर से बताता हूँ, एक इन्होंने एडल्ट के लिए निकाला, एक इन्होंने चाइल्ड के लिए निकाला। एडल्ट के लिए इन्होंने 1939 में निकाला और चाइल्ड के लिए निकाला इन्होंने 1949 में, ठीक है। इसको आपने ध्यान में रखना है, बस इतना याद रख लो। इसके अलावा ये इन्होंने 16 से 64 साल के बच्चों के लिए, मतलब आई आई मीन मतलब वयस्कों के लिए, और ये इन्होंने 6 से 16 साल के बच्चों के लिए निकाला था। ये चीज़ आप इतना ध्यान में रख लो, बाकी आपको कुछ याद करने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा आता है कैटल संस्कृति मुक्त बुद्धि परीक्षण, कैटल कल्चर फ्री इंटेलिजेंस भी बोला जाता है। इसका निर्माण ऑफकोर्स कैटल ने किया था। कैटल ने इसमें तीन मापक बनाए थे, मापक एक, मापक दो, मापक तीन, ठीक है। ये भी बुद्धि मापने का परीक्षण है। इसमें 4 से 8 साल के बच्चे आते थे, इसमें 8 से 13 साल के, और इसमें 13 साल से ऊपर यानी 14 साल से ऊपर के, 14 या 14 वर्ष से अधिक के व्यक्तियों के लिए इसको किया जाता था, ठीक है। बस आप इसको ध्यान में रखो, बस बाकी कुछ आपको ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। इसके बाद आते हैं रेवेंस प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस।
ठीक है, इसका निर्माण रेवन ने किया था 1938 में, ये आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और इस परीक्षण में भी क्या होते हैं, दो फॉर्म होते थे, एक होते थे किसके लिए, ऑफ कोर्स बच्चों के लिए, ठीक है, चाइल्ड के लिए, और एक होते थे एडल्ट के लिए, ठीक है ना, एडल्ट और चाइल्ड के लिए, ठीक है ना। तो जो बच्चे वाले, जो बच्चे के लिए जो फॉर्म आते थे ना वो कलर्ड होते थे, तो उसको हम कलर्ड प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस बोला जाता है, सीपीएम बोला जाता है, ठीक है। इसको आप ध्यान में रखेंगे, बच्चों के लिए कलर्ड वाले होते थे और जो एडल्ट होते थे उनके लिए स्टैंडर्ड होते थे, तो स्टैंडर्ड प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस उनको बोला जाता है। बस इतना आप ध्यान में रख लो। इसके अलावा कुछ प्रमुख भारतीय बुद्धि परीक्षण भी हैं जिनको भारतीयों द्वारा, यानी कि भारतीय विज्ञान मनोवैज्ञानिकों द्वारा कंडक्ट किया गया था। तो इसमें यहाँ पर मैंने इंपॉर्टेंट लिखे हुए हैं, एमसी जोशी द्वारा मानसिक योग्यता परीक्षण जो कि 1960 में किया गया, प्रयाग मेहता द्वारा बुद्धि परीक्षण उन्नीस सौ बासठ में किया गया। सारी फैक्चुअल नॉलेज है। आर के टंडन द्वारा सामूहिक मानसिक योग्यता परीक्षण उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है। तो ये काफ़ी सारे हैं ये। अब मैं क्या करूँगा, आपको लिंक, आपका टेलीग्राम का लिंक है, आप अबाउट सेक्शन में जाइए, अबाउट सेक्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पर आप हमारे चैनल को में ज्वाइन हो सकते हैं टेलीग्राम वाले। मैं वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। तो ये फैक्चुअल नॉलेज है, आप इसको एज it is याद कर लेना। इसमें हम इसमें ज़्यादा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। हालांकि फिर भी आप इसको बहुत ईजिली याद कर सकते हैं वीडियो के माध्यम से भी, या आप एक काम करिए, ज़्यादा दिक्कत हो रही तो आप इसका स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले लो और आपको आसानी से ये याद करने, ये, ये जो चीज़ें हैं फैक्चुअल चीज़ें हैं, इसको आप याद करने का प्रयास कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आते हैं बुद्धि परीक्षण के प्रकार। अब बुद्धि परीक्षण के प्रकार क्या क्या हैं, इनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, बुद्धि परीक्षण को हम मनोवैज्ञानिकों ने दो कसौटी के आधार पर वर्गीकृत किया है। एक है क्रियान्वयन के आधार पर, एक होता है एकांशों के स्वरूप के आधार पर, ठीक है। ऐसे हम इसको कैटेगराइज करने का प्रयास करते हैं। देखिए, क्रियान्वयन यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन के मोड पर, ठीक है। तो क्रियान्वयन के आधार पर कहा जाए तो एक होते हैं आपके व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण। अब व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण कैसे परीक्षण होंगे दोस्तों, जिसमें एक समय में एक ही व्यक्ति पर जो परीक्षण किया जाता है उसको हम व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण बोला जाता है, ठीक है। तो बिने और साइमन के द्वारा जो परीक्षण किया गया था उन्नीस सौ पाँच में, वो कैसा था, व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण था, ठीक है। इसके अलावा कोह ब्लॉक डिजाइन परीक्षण है, ये भी आपका क्या है, एक व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण, और एक घन रचना परीक्षण है यानी कि क्यूब कंस्ट्रक्शन टेस्ट भी व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण है, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद आता है सामूहिक बुद्धि परीक्षण। अब सामूहिक बुद्धि परीक्षण का मतलब क्या है दोस्तों, कि जिसमें क्या होगा, व्यक्ति के समूह में जो परीक्षण किया जा सकता है, यानी एक से अधिक व्यक्तियों के समूह में, या एक या एक से अधिक, एक से अधिक, सॉरी, एक या एक नहीं, एक से अधिक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह में जो परीक्षण किया जा सकता है उसको हम सामूहिक बुद्धि परीक्षण बोला जाता है। तो जैसे मैंने बोला आर्मी अल्फा परीक्षण और आर्मी बीटा परीक्षण, ये सामूहिक बुद्धि परीक्षण के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आता है एकांशों के स्वरूप के आधार पर। देखिए एकांशों के स्वरूप के आधार पर किस टाइप के आपके परीक्षण होते हैं। एकांश का मतलब क्या हो गया, आइटम्स के स्वरूप के आधार पर। तो सबसे पहला परीक्षण कौन सा होता है, शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। शाब्दिक बुद्धि परीक्षण वो परीक्षण होगा जिसमें शब्दों या भाषा के माध्यम से प्रश्नों या समस्याओं को प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। और जो परीक्षार्थी भी शब्द या भाषा के माध्यम से इन प्रश्नों या समस्याओं का उत्तर प्रदान करते हैं। तो ये परीक्षण वे परीक्षण हैं जिनमें भाषा का प्रयोग करके समस्याएं प्रस्तुत की जाती हैं, तो ऐसे परीक्षण शाब्दिक परीक्षण कहलाते हैं, ठीक है ना। तो अब जैसे ये परीक्षण जनरली कैसे होते हैं, ये कागज कलम आधारित होते हैं, कागज कलम यानी इसमें कागज और कलम का प्रयोग होता है, या एक तरीके से इनको लिखित परीक्षण भी बोला जाता है, इसको अपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना। जो शाब्दिक बुद्धि परीक्षण है वो व्यक्तिगत भी हो सकते हैं और सामूहिक भी हो सकते हैं, इसलिए इनको शाब्दिगत, शाब्दिक व्यक्तिगत परीक्षण या शाब्दिक समूह बुद्धि परीक्षण में भी कैटेगराइज किया जाता है, ठीक है ना। वैसे देखा जाए इनका एडमिनिस्ट्रेशन बहुत सिंपल होता है और सुगम होता है, ठीक, और इनका जो अंकन है वो भी वस्तुनिष्ठ होता है और ये काफ़ी रिलायबल और वैलिड होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और इनमें खर्चा भी कम आता है, ठीक। और एक तरीके से जैसे हमने देखा कि इनका प्रयोग हम व्यक्तिगत परीक्षण और सामूहिक परीक्षण दोनों में इसमें कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन भाषा के प्रयोग के कारण इन परीक्षणों का क्षेत्र थोड़ा सीमित हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ जो पढ़े लिखे लोग हैं उनके लिए ही प्रयोग में ला सकते हैं। भाषा का प्रयोग कौन जानेगा, जो कि साक्षर होगा। अब जो अनपढ़ है उसके लिए ये प्रयोग का कोई भी वैल्यू नहीं रह जाती, आपको उसको ध्यान में रखना। तो जो भाषा का प्रयोग लिखना पढ़ना जानने का, उसी पर ही ये परीक्षण किया जा सकता है, ये आप ध्यान में रखेंगे। इसके बाद आता है अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। वे परीक्षण हैं जिनमें शब्दों या भाषा का प्रयोग ना करके चित्रों या अन्य स्थूल वस्तुओं के माध्यम से समस्याएं प्रस्तुत की जाती हैं। इसका मतलब यह है कि अशाब्दिक बुद्धि परीक्षणों में भाषा का प्रयोग नहीं करे किया जाएगा, इसमें चित्रों या स्थूल, स्थूल का मतलब क्या होता है, बड़ी सामग्री का प्रयोग किया जाएगा, इनकी सहायता से प्रश्नों की रचना की जाती है। तो परीक्षार्थी क्या करेगा, सही चित्र या वस्तु को छांट लेगा या कुछ ऐसी क्रिया करेगा जिससे कि वो अपने उत्तर को व्यक्त कर देगा। ये भी परीक्षण ऑफ कोर्स व्यक्तिगत और सामूहिक दोनों प्रकार के हो सकते हैं, ठीक है। तो इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण के जो निर्देश हैं वो तो प्रायः भाषा के माध्यम से ही किए जाते हैं, इसमें अपने ध्यान में रखना है। जो शाब्दिक बुद्धि परीक्षण और अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण, इसमें जो निर्देश दिए जाएंगे वो तो भाषा के माध्यम से ही होंगे, ये चीज़ ध्यान में रखना है। लेकिन इसमें जो प्रश्न है उसमें भाषा का प्रयोग किया जाएगा, इसमें प्रश्नों में भाषा का प्रयोग नहीं किया जाएगा, ऐसे आप इसको कैटेगराइज कर सकते हैं, ठीक है ना। आप ठीक है, अब इसमें भी आपके क्या होते हैं, दो टाइप के परीक्षण वैसे बताए गए हैं, एक होता है कागज कलम परीक्षण और एक होता है निष्पादन परीक्षण, ठीक है ना। अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण का जो प्रयोग है वो ज़्यादातर छोटे बच्चे या कुछ अशिक्षित लोग हैं या अन्य भाषा जानने वाले व्यक्तियों के लिए किया जा सकता है, जिनकी हमारे जैसे किसी को हिंदी नहीं आती है, किसी को इंग्लिश नहीं आती, तो किसी को अन्य भाषा आती है, तो वहाँ पर इनका प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना।
तो अब सीधी सीधी बात है कि भाई देखो, भाषा का प्रयोग इसमें नहीं हो रहा है तो अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण जो व्यवहारिक दृष्टि से देखा जाए तो कम उपयोगी सिद्ध होते हैं, इसको आपने ध्यान में रखना है। तो I hope कि आपको अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद दोस्तों क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण, वैसे देखा जाए जाए दोस्तों तो सबसे जो इंपॉर्टेंट जो टेस्ट होते हैं वो शाब्दिक बुद्धि परीक्षण और अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण ही होते हैं, लेकिन इनको फर्दर कैटेगराइज किया गया है। जैसे कि क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण है यानी कि परफॉर्मेंस इंटेलिजेंस टेस्ट है, इसमें जो फ्रीमैन है ना, फ्रीमैन ने इसकी डेफिनेशन दी थी, तो इसलिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पर इसको लिखा हुआ है क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण। वैसे बुद्धि परीक्षण को कहा जाता है जिसमें भाषा का प्रयोग निर्देश देने में हो भी सकता है, ठीक है, या नहीं भी हो सकता है। इसमें आपको ध्यान में रखना है कि इसमें क्या होता है कि निर्देश देने में कभी भाषा या संख्या का प्रयोग कभी होता भी है और कभी नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन जब इसमें क्या होगा कि परीक्षण में आपके प्रश्न पूछे जाएंगे उसमें भाषा का प्रयोग नहीं होता है, इसलिए आपको ध्यान रखना है। इस परीक्षण की जो सबसे इंपॉर्टेंट खूबी है कि इसमें क्या होता है, व्यक्ति के सामने कोई भी जो वस्तु है उसको वास्तविक रूप में उपस्थित किया जाता है और उसे जोड़ तोड़ करना पड़ता है। तो क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण में आप क्या करेंगे, क्रिया करेंगे, कोई ना कोई परफॉर्मेंस करेंगे, वहां पर ये बेस्ड है, ठीक है ना। अब इसके बाद आता है अभाषाई बुद्धि परीक्षण, नॉन लैंग्वेज इंटेलिजेंस टेस्ट। अब अभाषाई बुद्धि परीक्षण वैसे परीक्षण को कहा जाएगा जिसमें भाषा का प्रयोग एकांश और निर्देश में नहीं होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो जैसे ऐसे परीक्षण जिसमें क्या होता है, निर्देश, हाव भाव या हम कह सकते हैं निर्देशन में आपका भाषा का प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक है ना, यानी इसमें किसी भी तरह की भाषा का आ, हम प्रयोग नहीं करेंगे। तो इसमें आपका एकांश में भाषा का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं होता है, जैसे कि प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें नहीं होता था। और इसके अलावा इसमें क्या होता है, परीक्षार्थियों के समक्ष ना ही कोई वस्तुएं दी जाती है। जैसे क्रियात्मक में क्या होता है, क्रियात्मक में तो कुछ ऑब्जेक्ट दिए जाते हैं, इसमें वास्तविक वस्तुएं नहीं दी जाती हैं, बस इसमें आपके सामने कुछ चित्र होंगे, ठीक है, उन चित्रों में से आपको सही ऑप्शन का चुनाव करना होगा। इस टाइप के ये परीक्षण होंगे, तो इसलिए इसको क्या बोलेंगे, आ, हम कहेंगे इसको अभाषाई बुद्धि परीक्षण, ठीक है ना, आप इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। तो इसमें आपको ध्यान में रखना है कि इसमें जो भी निर्देश होंगे वो आपके हमेशा किसी आ, हम कह सकते हैं ना कि किसी निर्देशन के द्वारा, किसी डेमोन्स्ट्रेशन के द्वारा दिए जाएंगे, भाषा के द्वारा नहीं दिए जाएंगे। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। क्रियात्मक में दिए जा सकते हैं भाषा के द्वारा निर्देश और नहीं भी दिए जा सकते हैं, ये हो सकता है। लेकिन क्रियात्मक का सबसे बड़ी यूएसपी क्या है कि इसमें परीक्षण में व्यक्ति के सामने वस्तुओं का वास्तविक रूप से एक तरीके से उपयोग करना सिखाया जाता है, इसलिए तो नाम क्रियात्मक है ना, क्रियात्मक का मतलब आपने करना है, ठीक। तो ये चीज़ को आप इसमें डिफरेंस आप इसका समझ लीजिए, ठीक है। इसके बाद आता है निष्पादन परीक्षण। अब निष्पादन परीक्षण भी एक अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण का ही रूप है।
इसमें क्या होता है कि जो आपकी स्थूल सामग्री होती है उसकी सहायता से प्रश्नों की रचना की जाती है। जैसे कि निर्जीव वस्तुएं होती है ना, विभिन्न प्रकार की लकड़ी के गुटके हो गए, इनकी सहायता से समस्याएं प्रस्तुत की जाती है। अब लकड़ी का गुटका है, बच्चा क्या करेगा, इनको व्यवस्थित करके अपनी अपनी मानसिक योग्यता का प्रमाण दे देते हैं, ठीक है ना। तो निष्पादन परीक्षणों में क्या होता है कि जैसे परीक्षार्थी को कुछ कार्य करके समस्या का समाधान कर, करना पड़ता है। जैसे कि कोई चित्र है, उसको आपने एक क्रम में सजाना है या चित्रों की पूर्ति करना है, ठीक है, या फिर अगर कोई वर्ग है उसका निर्माण करना है, ठीक है, या दिए हुए टुकड़ों की कोई आकृति बनाना है। तो इस टाइप का इसको तो निष्पादन परीक्षण और क्रियात्मक परीक्षण आपस में एक तरीके से कोरिलेटेड है, ठीक है। फिर भी निष्पादन परीक्षण को इन्होंने अलग तरीके से कैटेगराइज किया है, तो आप इसको समझ लीजिए कि निष्पादन परीक्षण क्या है, ठीक है ना। फिर ज़्यादातर इसमें भी क्या है, निष्पादन परीक्षण का प्रयोग क्या होता है छोटे बच्चों में, और जैसे अशिक्षित लोग हैं या अन्य भाषा जानने वाले जो व्यक्ति हैं उनमें इसका प्रयोग किया जाता है, और ये परीक्षण ज़्यादातर रिलायबल होते हैं, ठीक है। तो इतने टाइप के आपके परीक्षण होते हैं। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों फटाफट से बुद्धि के सिद्धांत के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए थ्योरीज ऑफ इंटेलिजेंस, काफ़ी सारे सिद्धांत हैं, तो इनको फटाफट हम डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। सबसे पहला आता है एक कारक सिद्धांत, यानी कि यूनिफैक्टर थ्योरी। इस सिद्धांत के प्रतिपादक दोस्तों हैं बिने, और बाद में जो टर्मन एंड स्टैन है, इसने इन मनोवैज्ञानिकों ने इसका समर्थन किया, ठीक है ना। तो इस सिद्धांत के अनुसार क्या होता है कि जो बुद्धि है ना, बुद्धि को एक शक्ति या कारक के रूप में माना गया है, और इसमें मनोवैज्ञानिकों के अनुसार जो बुद्धि है वो मानसिक शक्ति है जो व्यक्ति के समस्त कार्यों का या समस्त मानसिक कार्यों का संचालन करती है, ठीक है ना, और समस्त व्यवहारों को प्रभावित करती है। लेकिन वर्तमान में सिद्धांत को कोई भी नहीं मानता है। इसके बाद आता है द्विकारक सिद्धांत। अब द्विकारक सिद्धांत का मतलब है टू फैक्टर थ्योरी। इस सिद्धांत के प्रतिपादक हैं स्पीयरमैन, ठीक है। तो ये ये कहते हैं कि बुद्धि में दो प्रकार की मानसिक योग्यताओं की आवश्यकता होती है। प्रथम सामान्य मानसिक योग्यता, इसको हम बोलते हैं जनरल मेंटल एबिलिटी, ठीक है ना, जनरल मेंटल एबिलिटी। और जो दूसरी होती है वो होती है विशिष्ट मानसिक योग्यता, यानी कि हम बोलेंगे स्पेसिफिक मेंटल एबिलिटी। ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना, जनरल मेंटल एबिलिटी और स्पेसिफिक मेंटल एबिलिटी। जो सामान्य योग्यता जो होती है ना वो सभी प्रकार के मानसिक कार्यों में पड़ती है। जब हम बात करते हैं जनरल मेंटल एबिलिटी की, वो हमारे जितने भी सभी प्रकार के मानसिक कार्य है ना उसमें पाई जाती है, जबकि जो विशिष्ट मानसिक योग्यता है वो केवल विशिष्ट कार्यों से संबंधित होती है, ठीक है ना। अब प्रत्येक व्यक्ति में क्या होता है कि सामान्य योग्यता के अतिरिक्त कुछ ना कुछ विशिष्ट योग्यता तो पाई जाती है, ठीक। तो एक व्यक्ति में एक विशिष्ट योग्यता भी हो सकती है या एक से अधिक विशिष्ट योग्यताएं भी हो सकती हैं, ठीक है ना। तो एक चीज को आपने इसमें ध्यान में रखना है कि जो द्विकारक सिद्धांत है इसमें इन्होंने बोला है स्पीयरमैन ने कि बुद्धि में दो प्रकार की मानसिक योग्यताओं की आवश्यकता होती है। ये चीज को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है।
देखिए दोस्तों, इसको हम एक चित्र के द्वारा भी समझ सकते हैं, लेकिन ये सपोज करें ये आपकी बुद्धि है तो ये आपकी क्या होती है, सामान्य योग्यता होती है, इसको हम जी फैक्टर बोलते हैं, ठीक है ना। अब स्पेसिफिक योग्यताएँ क्या हो सकती है, सपोज करो इसको हमने एस से दिखा दिया, एस वन और एस टू, यानी कि आपके पास दो अलग अलग स्पेसिफिक योग्यताएँ, ठीक है ना, जिसको हम बोलते हैं आपकी विशिष्ट मानसिक योग्यता। तो आपने देखा कि जो ये है आपकी तो सामान्य मानसिक योग्यता है, और जबकि ये जो दो हैं वो आपकी कैसी है, स्पेसिफिक यानी कि विशिष्ट मानसिक योग्यताएं हैं, ठीक है। इसको आपने ध्यान में रखना है। जो यहाँ पर साफ साफ देखा है कि हमने जो स्पेसिफिक मानसिक योग्यता है यानी कि विशिष्ट सामान्य योग्यता है, ये आपके पास दो है, तो लेकिन दोनों आपस में क्या स्वतंत्र है, ठीक है, यानी कि ये दोनों की दोनों आपकी अलग अलग है। लेकिन जो सामान्य मानसिक योग्यता है वो दोनों से आपके आपस में क्या कनेक्टेड है। कहने का मतलब है कि विशिष्ट मानसिक योग्यता है, इसका कहीं ना कहीं दोनों पर प्रभाव है। दोनों जो विशिष्ट मानसिक योग्यताएँ हैं इसको सामान्य मानसिक योग्यताओं की आवश्यकता पड़ सकती है, ठीक है ना। तो इन ध्यान में, इसको आपने ध्यान में रखना है कि अगर आपके पास विशिष्ट मानसिक योग्यता है भी तो भी आपको सामान्य मानसिक योग्यता की आवश्यकता पड़ेगी। हालाँकि आपके पास अगर दो विशिष्ट योग्यताएँ हैं तो वो दोनों आपस में अलग-अलग होंगी। ये इस तरीके से ये चित्र इसको दिखाता है, ठीक है, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद आता है बहुकारक सिद्धांत। अब बहुकारक सिद्धांत देखिए क्या है, तो दोस्तों इसके प्रतिपादक है थॉर्नडाइक, एंड थॉर्नडाइक का ये मानना है कि जो बुद्धि है वो आपकी मल्टी फैक्टर पर डिपेंड करती है, ना कि टू फैक्टर और यूनि फैक्टर, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों अगला आता है आपका समूह कारक सिद्धांत। देखिए समूह कारक सिद्धांत आपका क्या कहता है दोस्तों, इस सिद्धांत के प्रतिपादक है थर्स्टन। थर्स्टन के अनुसार देखिए दोस्तों सेवन फैक्टर्स हैं, सेवन इन्होंने मालिक मानसिक योग्यताओं का पता लगाया है। सबसे पहले इसमें आती है वाचिक भाषिक योग्यता यानी कि वर्बल एबिलिटी, वो योग्यता है जिसकी सहायता से व्यक्ति शाब्दिक विचारों को समझता है और उनका उपयोग करता है, ठीक है। इसके अलावा संख्यात्मक योग्यता यानी कि नंबर एबिलिटी, इस वह योग, ये योग, वो योग्यता होगी जिसके द्वारा व्यक्ति क्या करेगा, साधारण गणितीय प्रकार्यों जैसे कि जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग आदि को कर लेता है, ठीक है। इसके बाद आएगा वस्तु प्रेक्षण योग्यता यानी कि स्पेशल एबिलिटी। अब स्पेशल एबिलिटी में क्या होगा, इस योग्यता के द्वारा व्यक्ति वस्तु प्रेक्षण कर लेता है, ठीक है ना, और वस्तु प्रेक्षण संबंधों को समझता है, जैसे ज्यामिति समस्याओं को, ज्योमेट्री जितनी प्रॉब्लम होती है ना उसको ये समझ लेता है, ठीक है। इसके बाद इसके बाद प्रत्यक्ष परक योग्यता यानी कि प्रिचैप, इसको हम बोलेंगे प्रीपैचुअल सॉरी, इसको बोलेंगे हम परसेप्चुअल एबिलिटी, ठीक है ना, यानी जैसे हम परसेप्शन बनाते हैं ना, तो परसेप्चुअल एबिलिटी, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ परसेप्चुअल, ठीक है, परसेप्चुअल एबिलिटी, ये इसको बोला जाता है, ठीक है। तो इस योग्यता के द्वारा क्या होगा कि जो व्यक्ति है वस्तुओं को शीघ्रता से पहचान लेता है और उनका शुद्ध रूप से प्रत्यक्षीकरण कर लेता है, जैसे कि आप पढ़ने के शब्दों को पहचानना, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं प्रत्यक्ष परख योग्यता, ठीक है। इसके बाद आती है स्मृति योग्यता, यानी कि मेमोरी एबिलिटी। तो इस योग्यता के द्वारा व्यक्ति क्या करेगा, अधिगम करेगा और प्राप्त सूचनाओं को धारण करता है, ठीक है ना, यानी आप सीखते हैं और उनको धारण करते हैं, यानी कि उनको याद रखते हैं, ठीक है। इसके अलावा आएगा तार्किक योग्यता, यानी कि रीजनिंग एबिलिटी। इस योग्यता के द्वारा व्यक्ति अमूर्त संबंधों का प्रत्यक्षीकरण करता है और उनका उपयोग करता है। अमूर्त संबंध समझते हैं ना, जैसे आपके एब्स्ट्रैक्ट जितने भी आपके संबंध हैं उनको आप क्या कर लेते हैं, उनका प्रत्यक्षीकरण कर पाते हैं, ठीक है। उनको जैसे आप अपने जितने भी विचार हैं उनका प्रत्यक्षीकरण कर पाते हैं, अपनी यानी अपने मन में सोच पाते हैं, तर्क लगा पाते हैं, रीजनिंग कर पाते हैं, तो वो आपका क्या है, एक तरीके से रीजनिंग एबिलिटी है। इसके बाद आती है शाब्दिक योग्यता, वर्ब वर्ड एबिलिटी। इस योग्यता के द्वारा क्या होता है, शब्दों के संबंध में व्यक्ति चिंतन कर लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो थर्स्टन है, थर्स्टन ने एक तरीके से जो सेवन फैक्टर्स माने हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो इन्होंने सात जो प्रकार माने हैं, इसको आपने ध्यान में रखना है। जो सात मौलिक मानसिक योग्यताएं हैं इनको आपने ध्यान में रखते हैं। तो ये समूह कारक सिद्धांत के दोस्तों अंतर्गत आते हैं। किसने दिया था, थर्स्टन ने दिया था, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद आता है दोस्तों अगला प्रतिदर्श नमूना सिद्धांत। अब प्रतिदर्श नमूना सिद्धांत ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हम बोलते हैं सैम्पलिंग थ्योरी, ठीक है ना। इस सिद्धांत के प्रतिपादक दोस्तों थे थॉम्सन, ठीक है। जो थॉम्सन थे इन्होंने प्रतिदर्श सिद्धांत का प्रतिपादन किया था और इन्होंने जो स्पीयरमैन का जो टू फैक्टर थ्योरी है उसका इन्होंने विरोध किया था, ठीक है ना। तो इसको आपने ध्यान में रखना है। इन्होंने बस ये बताया कि जो टू फैक्टर है यानी बुद्धि के केवल दो कारक नहीं होते हैं, ये उन्होंने बस इसके बारे में बताना है, बताया है। इसको आपने ध्यान में रखेंगे। प्रतिदर्श नमूना सिद्धांत यानी कि सैम्पलिंग थ्योरी, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। प्रतिदर्श होता ही कि आपका एक सैंपल होता है या फिर आप इसको नमूना भी बोला जाता है, इसको हमने ब्रैकेट में लिखना था, खैर कोई बात नहीं। प्रतिदर्श का मतलब ही क्या होता है, नमूना या नमूना सिद्धांत या सैम्पलिंग थ्योरी इसको बोला जाता है, ठीक है। इसके बाद अगला आता है गिलफोर्ड का सिद्धांत। गिलफोर्ड का सिद्धांत भी बहुत इंपॉर्टेंट है। गिलफोर्ड का सिद्धांत में दोस्तों इन्होंने पांच मुख्य समूह बताए हैं बौद्धिक योग्यताओं के, इसको आप ध्यान में रखेंगे। सबसे पहला आता है संज्ञान यानी कि कॉग्निशन, ठीक है। इस बौद्धिक योग्यता में क्या होता है, जैसे खोज, पुनर्खोज जैसी योग्यताएं सम्मिलित होती हैं, ठीक है ना। जैसे आप किसी की चीज़ की खोज करते हैं या आप उसको री इन्वेंट करते हैं, ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है संज्ञान, ठीक है। इसके बाद आता है अभिसारी चिंतन यानी कि कन्वर्जेंट थिंकिंग। तो इसमें आपकी क्या होती है, वो उस टाइप की बौद्धिक योग्यता होती है कि व्यक्ति क्या करता है, सूचनाओं को प्राप्त करता है और उनका उपयोग इस प्रकार करता है कि वो किसी का उत्तर दे सके, यानी किसी प्रश्न का हल कर सके या समस्या को सॉल्व कर सके। अभी इसके बाद आएगा अपसारी चिंतन। अपसारी में क्या हो जाएगी? डाइवर्जेंट थिंकिंग, यानी कि आप चारों तरफ सोचेंगे, तो वो बौद्धिक योग्यता के द्वारा व्यक्ति विभिन्न दिशाओं में चिंतन करता है या खोज करता है, ठीक है। इसके बाद आएगी स्मृति यानी मेमोरी। तो मैंने पहले ही बोला कि मेमोरी क्या है, आप क्या करते हैं जब सूचनाओं को क्या करते हैं, धारण करते हैं, ठीक है। तो व्यक्ति क्या करता है, जो भी संज्ञान के द्वारा कुछ भी ग्रहण करेगा उसको धारण करेगा मेमोरी के द्वारा। इसके बाद आता है मूल्यांकन, ठीक। तो इस योग्यता के द्वारा क्या करता है व्यक्ति, एक तरीके से शुद्धता और उपयुक्तता आदि के संबंध में निर्णय लेता है। तो ये आते हैं गिलफोर्ड के सिद्धांत। गिलफोर्ड के सिद्धांत में एक तरीके से आपके कितने हैं, बौद्धिक योग्यता के पांच मुख्य समूह हैं, संज्ञान, अभिसारी चिंतन, अपसारी चिंतन, स्मृति और मूल्यांकन, ठीक है। तो ये आ गए गिलफोर्ड के सिद्धांत। इसके बाद आता है पदानुक्रमिक सिद्धांत, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिलिप वर्नन के द्वारा दोस्तों ये सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था, ठीक। तो इन्होंने क्रमबद्धता के आधार पर सामान्य मानसिक योग्यता को दो मुख्य वर्ग में बांटा है, ठीक है ना। अब इसको आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों जैसा कि हमने बोला कि फिलिप वर्नन ने इनको दो वर्गों में बांटा है सामान्य मानसिक योग्यता को। देखिए जो पहला वर्ग है, पहले वर्ग में इन्होंने बोला है प्रायोगिक, ठीक है, और एक तरीके से शारीरिक कारक, इसको अपने ध्यान में रखना है, प्रायोगिक और शारीरिक कारक, ठीक है। जबकि दूसरे में इन्होंने बोले हैं मौखिक, ठीक है, और सांख्यिकी यानी कि आपकी स्टैटिस्टिक्स और आपके शैक्षिक, ठीक। तो मानसिक योग्यता को इन्होंने दो मुख्य वर्ग इन्होंने बताए हैं। पहले वर्ग में आपके बुद्धि के प्रायोगिक और शारीरिक कारक हैं, जबकि द्वितीय में आपके मौखिक, सांख्यिकी और शैक्षिक कारक आते हैं, ठीक है। और इन कारकों का संबंध क्या होता है, विभिन्न ज्ञानात्मक क्रियाओं से होता है, तो इनको बोला जाता है पदानुक्रमिक सिद्धांत, ठीक है। इसको आपने ध्यान में रखना है, पदानुक्रमिक सिद्धांत फिलिप वर्नन के द्वारा दिया गया था। दोस्तों जो कैरोल का जो त्रिस्तरीय मॉडल है, ये जॉन बी कैरोल ने बुद्धि के त्रिस्तरीय मॉडल का विकास किया है और इस मॉडल के अनुसार जो मानसिक कौशल है उसके तीन स्तर इन्होंने बताए हैं। जो पहला है आपका, उसको हम बोला जाता है सामान्य स्तर यानी कि जनरल, ओके। जो दूसरा स्तर है वो कहला जाता है ब्रॉड यानी कि विस्तृत स्तर, और अगला होता है संकीर्ण स्तर यानी कि नैरो, ठीक है। तो नैरो स्ट्रेटम, ब्रॉड स्ट्रेटम और जनरल स्ट्रेटम, ये तीन इन्होंने स्ट्रेटम बताए हैं, ठीक है। आप इसको बोलेंगे कैरोल का त्रिस्तरीय मॉडल, ठीक है। इसके बाद आता है दोस्तों स्टर्नबर्ग का सिद्धांत, ठीक है। स्टर्नबर्ग जो थ्योरी है वो ये कहती है कि बुद्धि भिन्न भिन्न प्रकार के मूल कौशल यानी कि बेसिक स्किल में बटी हुई होती है, ठीक है ना। और इन्हीं घटक के आधार पर व्यक्ति को कुछ विशेष सूचनाएं मिलती हैं। स्टर्नबर्ग ने बुद्धि के त्रितंत्र का प्रतिपादन किया है। अब इनके त्रितंत्र में कौन-कौन है देखिए दोस्तों, एक होती है पहले विश्लेषणात्मक बुद्धि। देखिए विश्लेषणात्मक बुद्धि के बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया, यानी विश्लेषणात्मक जो आपका सिद्धांत है उसके बारे में तो हमने पढ़ा ही है ना। तो इसमें हम क्या करेंगे, समस्या को विभिन्न छोटे-छोटे अंशों या भागों में बांट के उसकी समाधान करने का प्रयास करेंगे। तो यानी अगर आप विश्लेषणात्मक बुद्धि की बात करेंगे तो समस्या समा-, समस्या समाधान में समस्या को विभिन्न अंशों या भागों में बांटकर उसको समाधान करने की जो क्षमता होगी वही क्या कहलाएगी, विश्लेषणात्मक बुद्धि कहलाएगी, ठीक है। इसको, ठीक है, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद आएगी अगली क्या आएगी, सृजनात्मक बुद्धि। अब सृजनात्मक बुद्धि क्या होगी आपका, इसको हम अनुभवजन्य बुद्धि भी कहा जाता है, ठीक है, क्रिएटिव इंटेलिजेंस, ठीक। तो इसमें आपके वैसे मानसिक कौशल सम्मिलित होगी जिसकी आवश्यकता नई समस्या आपके सामने आ जाए तो उनका समाधान करने में पड़ती है, ठीक है ना। तो इसमें व्यक्ति क्या करता है, किसी समस्या के नए समाधान पर पहुंचने का प्रयास करता है, ठीक है ना, यानी अपनी तरफ से क्रिएटिव थिंकिंग है, ठीक है, इसको अपने ध्यान में रखना है, यानी क्रिएटिव इंटेलिजेंस, ओके। अब इसके बाद आती है व्यवहारिक बुद्धि यानी प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। तो इस प्रकार की जो बुद्धि है उसको हम संदर्भात्मक बुद्धि भी कहा जाता है, ठीक है ना। तो इस तरह की बुद्धि में कैसी क्षमता होगी जिसके माध्यम से व्यक्ति अपनी ज़िंदगी में जो भी सूचनाएं हैं उनको इस तरह से उपयोग करेगा कि उसका वो अधिकाधिक लाभ उठा सके, ठीक है। और इस प्रकार की बुद्धि में व्यक्ति अपने वातावरण को एक खास ढंग से मोड़ने की क्षमता रखता है, ठीक है। आप इसको ध्यान में रखना है। और अपने जो पर्यावरण है उसके संग बहुत इजीली वो क्या कर लेता है, अडेप्ट करने की क्षमता भी उसके अंतर्गत रहती है। व्यवहारिक बुद्धि उसी को बोलेंगे, ठीक है ना। जो आपने सीखा है उसका आप व्यवहारिक रूप से किस तरह से प्रयोग कर पा रहे हैं वही व्यवहारिक बुद्धि के अंतर्गत आता है, यानी कि प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस के दोस्तों अंतर्गत वो आता है, ठीक है। इसके बाद आता है बहुत इंपॉर्टेंट बहुबुद्धि सिद्धांत जो कि गार्डनर के द्वारा दिया गया है। तो दोस्तों बहुबुद्धि सिद्धांत यानी कि जो कि होवर्ड गार्डनर द्वारा दिया गया है दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सिद्धांत है। इसमें देखिए आप इसको ध्यान में रखेंगे, उन्नीस सौ तिरासी में होवर्ड गार्डनर द्वारा इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। इन्होंने इस सिद्धांत में स्पष्ट किया है कि बुद्धि का स्वरूप एकाकी न होकर बहुकारिकी, यानी वो सिंगुलर नहीं है, ठीक है, वो प्लूरल है, ठीक है, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक। तो उन्होंने ये माना कि जो बुद्धि का स्वरूप है वो एकाकी ना होकर बहुप्रकारीय होता है, यानी प्लूरल होता है। तो इन्होंने सात प्रकार की बुद्धि बताई जो परस्पर एक दूसरे से स्वतंत्र होती हैं, ठीक है ना, इसको आपने ध्यान में रखना। जो सात प्रकार की बुद्धि है वो क्या-क्या है। पहली है भाषाई बुद्धि। देखिए दोस्तों, भाषाई बुद्धि आपके लिए कितनी इम्पोर्टेंट है, यानी कि वो शब्द या वाक्यों को आप जितना समझ पाते हैं वो आपका क्या है, भाषाई बुद्धि है। शब्दों या वाक्यों के बोध की क्षमता ही भाषाई बुद्धि है। तार्किक या गणितीय बुद्धि का क्या मतलब होगा? तार्किक और गणितीय बुद्धि से अभिप्राय तर्क करने की क्षमता वो अंकों के बोध करने से है, ठीक है। स्थानिक बुद्धि का क्या मतलब होगा? भाई स्थानिक चित्रण व कल्पना शक्ति से इसका मतलब है। शरीर गति की बुद्धि का मतलब क्या होगा? आप शारीरिक गति पर नियंत्रण करने व इसमें प्रवीणता लाने की क्षमता आपकी कहलाएगी, ठीक है। संगीत बुद्धि में आपका क्या होगा भाई, जैसे पिच है या रिदम है उसको समझने में, ठीक है, या आपकी संगीत सामर्थ्यता कितनी है या उसमें निपुणता कितनी है, वो आपकी संगीत बुद्धि है। व्यक्तिक आत्मबुद्धि वो क्या है कि अपने भावों और संवेगों को एक तरीके से मॉनिटर करने, उनमें विभेद करने और स्वयं के व्यवहार को निर्देशित करने की जो क्षमता है वो इसमें समावित है, ठीक है ना। और इसके बाद आती है व्यक्तिक आत्म, अन्य बुद्धि, सॉरी व्यक्तिक अन्य बुद्धि। देखिए व्यक्तिक अन्य बुद्धि का अगर हम बात करें तो व्यक्तिक अन्य बुद्धि का मतलब ये है कि अन्य व्यक्तियों की इच्छा, अपेक्षा, आवश्यकता आदि को समझने तथा दूसरों के संग व्यवहार करने की जो क्षमता है वो उससे इसका इसका संबंध है, ठीक है ना। इसके अलावा भी दोस्तों वैसे देखा जाए तो जो गार्डनर हैं इन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसमें आठवीं प्रकार की बुद्धि और 2000 में इन्होंने नौवीं प्रकार की बुद्धि भी जोड़ दी थी। तो वर्तमान में देखा जाए तो गार्डनर के अनुसार नौ बुद्धियां हैं। वैसे मैंने यहाँ पर सेवन लिखी हैं, तो नौ प्रकार की कौन-कौन सी होती है। एक इन्होंने जोड़ी प्रकृतिवादी बुद्धि, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ प्रकृतिवादी, ठीक है, प्रकृतिवादी बुद्धि, और एक होती है अस्तित्ववादी, ठीक है, अस्तित्ववादी। कई बुक में सेवन मिलेगा, कई बुक में नाइन मिलेगा, तो फिलहाल जहाँ तक मेरा ख्याल है नाइन ही होना चाहिए। प्रकृतिवादी बुद्धि, ठीक है, ये आपकी जो प्रकृति है उससे समझ से आधारित है। अस्तित्ववादी यानी कि आपकी एग्जिस्टेंस से ये रिलेटेड है, ठीक है ना, यानी अस्तित्ववादी बुद्धि है, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो ये है दोस्तों आपके बुद्धि और बुद्धि के प्रकार और बुद्धि के सिद्धांत और बुद्धि की माप, ठीक है दोस्तों। तो आई होप कि आपको लेक्चर समझ में आया होगा और एग्जाम की दृष्टि से ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगा। तो मिलते हैं अगले टॉपिक में, till then take care and good bye.